तो न्यूक्लियस को बच्चों हम लोग इस तरह से कुछ लिखते हैं, Z X A। न्यूक्लियॉन्स ऐसे पार्टिकल हैं बच्चों जो न्यूक्लियस के अंदर रहते हैं, यानी न्यूट्रॉन और प्रोटॉन क्या कहलाएंगे, न्यूक्लियॉन्स कहलाएंगे। मास ऑफ न्यूट्रॉन या मास ऑफ प्रोटॉन बच्चों ऑलमोस्ट एक एएमयू के बराबर होता है। Energy required to disintegrate nucleus into proton and neutron. बच्चों क्योंकि न्यूक्लियर फोर्स लग रहा है, आपको उसको तोड़ने के लिए एनर्जी की जरूरत पड़ेगी, तो जितनी एनर्जी देनी पड़ेगी ताकि न्यूक्लियस अपने कॉन्स्टिट्यूएंट्स में टूट जाए, उस एनर्जी को बाइंडिंग एनर्जी नाम देते। कोई भी बच्चों न्यूक्लियस ले लो, हर एक न्यूक्लियस की डेंसिटी बराबर होगी। हेलो एवरीवन, कैसे बच्चों आप सब? I hope मस्त हो, स्वस्थ हो और अपनी अपनी पढ़ाई में व्यस्त हो। बच्चों मेरा नाम है राहुल पांडे और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म में जिसका नाम है फिजिक्स वाला। और आज हम लोग एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक का डिस्कशन करने वाले बच्चों। इस सेशन के अंदर हम लोग न्यूक्लियस के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो, अ, न्यूक्लियस से रिलेटेड सारे टॉपिक बच्चों बिल्कुल स्क्रैच से शुरुआत करेंगे। जो जो इस साल के सिलेबस में टॉपिक्स कवर्ड है उनको समझने का, उनसे रिलेटेड पिछले सालों में क्या-क्या क्वेश्चंस आए बच्चों उनको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो मैं एक ओवरव्यू दे देता हूं बच्चों आपको क्या करने वाले हैं हम लोग आज के सेशन में। तो आज के सेशन में बच्चों हम लोग शुरुआत करेंगे सबसे पहले कि टाइप ऑफ nuclei क्या होते हैं, साइज ऑफ न्यूक्लियस यानी रेडियस ऑफ न्यूक्लियस के बात, बारे में बात करेंगे, डेंसिटी ऑफ न्यूक्लियस के बारे में बात करेंगे, बाइंडिंग एनर्जी समझेंगे बच्चों, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन समझेंगे और बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन से स्टेबिलिटी कैसे रिलेटेड है उस पर भी डिस्कशन होगा। तो ओवरऑल बच्चों ये सारी चीजें हम लोग कवर करने वाले हैं। तो without any further delay let's get started. तो बच्चों अगर सबसे पहले हम लोग बात करें कि टाइप ऑफ न्यूक्लियस या न्यूक्लियस का रिप्रेजेंटेशन कैसे होता है, ठीक है। तो न्यूक्लियस को बच्चों हम लोग इस तरह से कुछ लिखते हैं, Z X A, है ना। न्यूक्लियस कुछ इस तरह से लिखा जाता है बच्चों, जेड एक्स ए, ठीक है। अब इसमें बच्चों जो जेड होते हैं वो होते हैं नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, ठीक है। अगर एटम न्यूट्रल है तो जितने प्रोटॉन होंगे उतने इलेक्ट्रॉन होंगे, तो Z number of proton. A कहलाता है बच्चों एटॉमिक मास नंबर। ये बच्चों समेशन होता है नंबर ऑफ न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का, ठीक है। तो Z proton के नंबर होंगे और A मास नंबर होगा जो कि summation of neutron plus proton. तो ये बच्चों एक बेसिक, अ, इंफॉर्मेशन है जो आप सारे बच्चों को पता होना चाहिए, ठीक है, कि रिप्रेजेंटेशन कैसे होगा, क्या नंबर ऑफ प्रोटॉन होते हैं, क्या न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं। अच्छा बच्चों न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के हम, चूंकि ये बच्चों यही दो पार्टिकल हैं जो न्यूक्लियस में रहते हैं, इलेक्ट्रॉन तो चारों तरफ चक्कर लगाते हैं, तो यही दोनों न्यूक्लियॉन्स न्यूक्लियस में रहते हैं, तो इनको बच्चों न्यूक्लियॉन्स नाम दिया जाता है।
तो न्यूक्लियॉन्स क्या है? न्यूक्लियॉन्स ऐसे पार्टिकल हैं बच्चों जो न्यूक्लियस के अंदर रहते हैं, यानी न्यूट्रॉन और प्रोटॉन क्या कहलाएँगे? न्यूक्लियॉन्स कहलाएँगे। ठीक है, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स क्या कहलाते हैं? जेड। ठीक है, अब इसी के आधार पे बच्चों आपको तीन टाइप के nuclei मिलते हैं, है ना। मैं एक एक करके तीनों का डिस्कशन करता हूं। ठीक है, तो सबसे पहले जो होंगे उनको बोलेंगे बच्चों हम लोग आइसोबार्स। दूसरी कैटेगरी कहलाती है बच्चों आइसोटोप्स, और तीसरी कैटेगरी कहलाती है बच्चों आइसोटोन्स। क्या होते हैं बच्चों आइसोटोप्स, क्या होते हैं आइसोबार्स? आइसोबार्स बच्चे जिसमें सेम ऐसे nuclei जिनमें सेम एटॉमिक नंबर रहता है, ऐसे nuclei जिनमें क्या रहेगा बच्चों? सेम एटॉमिक मास नंबर, यानी बच्चों उनका सेम एटॉमिक मास नंबर रहेगा, वो आइसोबार्स कहलाएँगे। आइसोटोप्स क्या होते हैं बच्चों? ऐसे nuclei जिनके सेम क्या रहेंगे बच्चों? सेम एटॉमिक मास नंबर नहीं बल्कि बच्चों same atomic number, same number of protons, यानी जेड उनका सेम रहेगा। सेम जेड रहेंगे तो बच्चों आइसोटोप्स कहलाएँगे। आइसोटोन्स क्या कहलाते हैं बच्चों? सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन होने चाहिए, सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन होंगे, सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन होंगे तो उनको क्या नाम दिया जाएगा बच्चों? आइसोटोन्स दिया जाएगा। ठीक है, तो isotopes same number of proton, isobar same number of atomic mass number, same number of nucleons, और केवल न्यूट्रॉन्स बराबर होंगे तो बच्चों उनको आइसोटोन्स नाम दिया जाएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूं ये सारा डिस्कशन क्लियर हो गया होगा। इन्हीं डिस्कशन पे बेस्ड बच्चों हम लोग करेंगे कुछ क्वेश्चन सॉल्व। जैसे ये देखो, पूछ लिया गया बच्चों इनमें से कौन से, which of the following pair of nuclei are isotones, इनमें से कौन से दो पेयर या कौन से पेयर हैं जो आइसोटोन्स हैं। ठीक है, अभी मैंने आपको समझाया बच्चों आइसोटोन का मतलब क्या होना चाहिए, सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स। ठीक है, कैसे पता करेंगे? तो बच्चों सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स निकालना पड़ेगा आपको। जैसे 74 माइनस 34, इसमें नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कितने हो गए बच्चों? 40 हो गए। इसमें 71 माइनस 31, इसमें भी सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन बच्चों, सो दोनों में सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन है तो ये आइसोटोन्स होंगे, ये वाला आंसर सही हो जाएगा। और चेक कर लेते बच्चों, देखो 81 माइनस 38, 86 माइनस 38, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन सेम नहीं है बच्चों, गलत हो गया। 92 माइनस 42 बच्चों ये हो गया 50, ठीक है। 92 माइनस 40 देख रहे हो बच्चों ये 52 हो गया, सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन नहीं है, गलत हो गया। 40 माइनस 20, 20, 6, 32 माइनस 16, 16, बच्चों इसमें 20 न्यूट्रॉन 16 न्यूट्रॉन, तो ये भी गलत हो जाएगा, पहला वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, a nucleus represented by Z X A has.
कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन और बच्चों कितने नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स होंगे? तो जेड एक्स ए में बच्चों मैंने आपको समझाया था कि जो जेड दिखाता है वो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होते हैं। जेड क्या दिखाता है बच्चों? नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, और ए क्या दिखाता है? Number of neutrons plus proton. ठीक है, तो कहला जेड न्यूट्रॉन गलत हो गया, Z proton A minus Z neutron बच्चों ये सही हो जाएगा। जेड प्रोटॉन ए न्यूट्रॉन गलत हो गया, ए प्रोटॉन गलत हो गया, तो बच्चों केवल दूसरा वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, केवल न्यूक्लियस को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं उसी पे बेस्ड क्वेश्चन है। एक और देखो बच्चों, इस क्वेश्चन में क्या बोला गया था, constituents of atomic nuclei are believed to be, इनमें से कौन से पार्टिकल्स हैं जो न्यूक्लियस के अंदर रहते हैं? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन गलत हो गया बच्चों, इलेक्ट्रॉन चारों तरफ चक्कर लगाते हैं, केवल प्रोटॉन रहते हैं ये भी गलत हो गया, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन दोनों रहते हैं, सही हो गया। ठीक है, तो सिंपल बच्चों अगर आप देखो कि न्यूक्लियस को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं और न्यूक्लियस को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं और न्यूक्लियस के अंदर कौन कौन से पार्टिकल बेस्ड हैं, कैसे नंबर ऑफ न्यूट्रॉन निकालेंगे, कैसे नंबर ऑफ प्रोटॉन निकालेंगे, आइसोटोप्स क्या होते हैं, आइसोबार क्या होते हैं, आइसोटोन्स क्या होते हैं, इन पे भी बेस्ड कई बार क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों और अब डिस्कशन करते हैं बच्चों हम लोग, या एक और क्वेश्चन कर लेते हैं इसी पे बेस्ड। देखो, the nucleus number of protons, neutron and electrons are, इस न्यूक्लियस के अंदर बच्चों कितने प्रोटॉन, कितने न्यूट्रॉन और कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? तो तुम सबको पता है बच्चों, जैसे मैं इलेवन एन ए ट्वेंटी थ्री लिख रहा हूं, है ना, तो तुम सारे बच्चों को पता है कि इलेवन क्या हो गया, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, ठीक है, ये क्या हो गया, एटॉमिक मास नंबर ए, है ना, तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कितने हो जाएंगे, ट्वेंटी थ्री माइनस इलेवन, क्योंकि इलेवन तो प्रोटॉन है, ट्वेंटी थ्री माइनस इलेवन कर दो तो बच्चों कितना आ जाएगा, ट्वेल्व, राइट। तो ट्वेल्व नंबर ऑफ न्यूट्रॉन है, तो इलेवन नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने हो गए बच्चों, इलेवन, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने हो गए, ट्वेल्व, और न्यूक्लियस बच्चों इलेक्ट्रॉन होते नहीं, तो इलेवन, ट्वेल्व और जीरो, ठीक है, इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के अंदर तो होते नहीं है, तो इलेवन, ट्वेल्व और जीरो हो जाएगा, राइट। आगे बढ़ते हैं बच्चों और डिस्कशन करते हैं। देखो जरा ध्यान से इस क्वेश्चन को देखिए, six C thirteen and seven N fourteen can be described as, hmm, क्या बच्चों दोनों के एटॉमिक मास नंबर सेम है, सॉरी एटॉमिक नंबर सेम है क्या? नहीं, तो आइसोटोप नहीं हो सकते, तो आइसोटोप्स गलत हो गया। क्या बच्चों दोनों के एटॉमिक मास नंबर सेम है क्या? नहीं, तो आइसोबार्स नहीं हो सकते, तो ये भी गलत हो गया। दोनों के बच्चों नंबर ऑफ न्यूट्रॉन देखो तो बच्चों इसमें सात नंबर ऑफ न्यूट्रॉन है, thirteen minus six, fourteen minus seven, इसमें भी सात नंबर ऑफ न्यूट्रॉन है, तो आइसोटोन सही हो गया, ये भी गलत हो गया, तो पहला वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
आई होप क्लियर है बच्चों इस चीज, ठीक है। चलो तो ये बच्चों देखो सिंपल एटॉमिक किसी भी न्यूक्लियस को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, आइसोटोप, आइसोबार, आइसोटोन की क्या डेफिनेशन है, उसी पे बेस्ड बच्चों बहुत सारे क्वेश्चंस पूछ लिए गए हैं। एक बहुत टर्म आता है बच्चों एटॉमिक मास यूनिट, तो इसको भी आप समझ लो एक बार, क्योंकि किलोग्राम वैसे तो एसआई यूनिट थी, यानी अगर हम मास को एक्सप्रेस करना चाहें तो किलोग्राम ऑलरेडी हमारे पास एक यूनिट है एसआई यूनिट, लेकिन किलोग्राम किसी न्यूक्लियस के मास को एक्सप्रेस करने के लिए बहुत बड़ी क्वांटिटी है, इसलिए हम लोगों ने एक नई क्वांटिटी डिफाइन करी एटॉमिक मास यूनिट, और बोला गया कि न्यूक्लियस के जो मास है उसको आप एएमयू में एक्सप्रेस करो और वन एएमयू बराबर हो जाएगा बच्चों one point six seven into ten raise to minus twenty seven kilogram, क्योंकि बच्चों ऑलमोस्ट मास ऑफ न्यूट्रॉन और ऑलमोस्ट मास ऑफ प्रोटॉन के बराबर है, ठीक है। तो एक एएमयू ही बच्चों मास ऑफ न्यूट्रॉन या मास ऑफ प्रोटॉन आप कह सकते हो कि वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट एक एएमयू के बराबर होता है, ठीक है। मास ऑफ न्यूट्रॉन या मास ऑफ प्रोटॉन बच्चों ऑलमोस्ट एक एएमयू के बराबर होता है, ठीक है। तो AMU is atomic mass unit जिसके टर्म्स में हम nuclei का मास एक्सप्रेस करते हैं। न्यूक्लियर रेडियस की बात की जाए बच्चों तो साइज ऑफ न्यूक्लियस ये देखा गया बच्चों, या रेडियस ऑफ न्यूक्लियस ये देखा गया कि जो रेडियस ऑफ न्यूक्लियस होगा वो डिपेंड करता है बच्चों एटॉमिक मास नंबर पे कुछ इस तरह से। तो आर बराबर आर नॉट ए के पावर वन बाय आर बराबर आर नॉट ए के पावर वन बाई थ्री बच्चों ये रेडियस होगा, जहां पे आर नॉट की वैल्यू होती है one point two into ten raise to minus fifteen metre. है, आर नॉट की वैल्यू हो जाएगी one point five, one point two into ten raise to minus fifteen metre. और ए क्या है बच्चों, ए है एटॉमिक मास नंबर। तो जितना ज्यादा एटॉमिक मास नंबर होगा बच्चों उतना ज्यादा न्यूक्लियस का रेडियस होगा, ठीक है, सिंपल। अब इसी पे बेस्ड बच्चों कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं न्यूक्लियस की रेडियस पे बेस्ड कुछ सवाल। ये रहा बच्चों आपके सामने एक क्वेश्चन, बोला गया nucleus of mass number 189, it splits into two nuclei having mass number. तो एक का मास नंबर बच्चों 125 और एक का मास नंबर है 64। The ratio of radii of the two daughter nuclei is, तो बच्चों आपको R one is to R two का रेशियो बताना है, R one by R two का रेशियो आपको बताना, आर वन बाई आर टू का रेशियो बताना है। अब बच्चों अभी मैंने आपको समझाया कि जो रेडियस है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके बच्चों, एटॉमिक मास नंबर के पावर वन बाई थ्री, है ना। तो अब जैसे आप R one by R two लिखोगे तो कैसे लिखोगे बेटा, आप लिखोगे A one by A two के पावर वन बाई थ्री, सही बात है, R one by R two, तो A one by A two, A one कितना बच्चों वन ट्वेंटी फाइव, ए टू कितना बच्चों सिक्सटी फोर, इसके पावर वन बाई थ्री। बच्चों देखो ये फाइव बाई फोर की क्यूब लिखा हुआ है ना, फाइव बाई फोर का क्यूब लिखा हुआ है और उसके पूरे के पावर वन बाई थ्री। यहाँ से बच्चों तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, आंसर क्या आ जाएगा फाइव बाई फोर। आंसर क्या आ जाएगा बच्चों five by four. So five is to four is answer for this question. Third option आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, five is to four will be answer for this question. एक और बच्चों दो हज़ार बारह में पूछा गया था, बहुत आसान सा सवाल। If the nuclear radius of aluminium is three point six fermi, fermi का मतलब हो गया बच्चों ten raise to minus fifteen metre, ठीक है। The approximate nuclear radius of sixty four copper in fermi is, तो कॉपर सिक्सटी फोर का रेडियस कितना होगा फर्मी में अगर एल्यूमिनियम का रेडियस थ्री पॉइंट सिक्स है तो, ठीक है बच्चों यहाँ पे भी आप वही फॉर्मूला लगा सकते हो। कैसे लिख सकते हो आप, radius of aluminium divided by radius of copper बराबर कितना हो जाएगा बच्चों, atomic number of aluminium to atomic number of copper के पावर वन बाय थ्री, है ना। तो एटॉमिक नंबर ऑफ एल्यूमिनियम कितना है बच्चों, देखो जरा, एटॉमिक नंबर ऑफ एल्यूमिनियम है twenty seven, atomic number of copper है सिक्सटी फोर, इन सब के पावर बच्चों वन बाई थ्री, और रेडियस ऑफ एल्यूमिनियम कितना बच्चों थ्री पॉइंट सिक्स एफ एम, और रेडियस ऑफ कॉपर हमें निकालना है। बच्चों आप इसको जरा ध्यान से देखो, ये बच्चों थ्री बाई फोर का क्यूब लिखा हुआ है तो उसके पावर वन बाई थ्री, तो ये कितना बन जाएगा बच्चों, ये बन जाएगा थ्री बाई फोर, है ना, और three point six radius of copper हमें निकालना है। बच्चों यहां से रेडियस ऑफ कॉपर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, देखो बेटा four into three point six divided by three, या थ्री से आप इधर ही कैंसिल कर दो बच्चों, थ्री ये हो जाएगा वन पॉइंट टू, तो फोर पॉइंट एट फर्मी मीटर, ठीक है, ये रेडियस ऑफ कॉपर हो जाएगा four point eight fermi metre, third वाला ऑप्शन। तो इस तरह से बच्चों आपके पास साइज ऑफ न्यूक्लियस पे भी, साइज ऑफ न्यूक्लियस से भी रिलेटेड क्वेश्चंस बन जाएंगे, तो आपको सिंप्लीफाई करना आना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, न्यूक्लियर डेंसिटी की बात करते हैं। बच्चों न्यूक्लियर डेंसिटी क्या होता है पहले आप समझो। तो हम लोग न्यूक्लियस को एक ऐसा स्फेरिकल मानते हैं बच्चों, तो मान लो स्फेरिकल है और इसकी रेडियस are है, है ना, और इसका मास कुछ मान लेते हैं बच्चों एम है। तो डेंसिटी निकालोगे तो कैसे लिखोगे, डेंसिटी लिखोगे बराबर बच्चों मास अपॉन वॉल्यूम, ठीक है। क्योंकि स्फेरिकल है तो वॉल्यूम कैसे लिखेंगे बच्चों, four by three pi r cube, है ना, स्फेरिकल है इसलिए वॉल्यूम ये। मास कैसे लिखोगे, तो आप बोलोगे कि sir a number of ए नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स है और एक न्यूक्लियॉन का जो मास होता है वो ऑलमोस्ट 1.67 into ten raise to minus twenty seven के बराबर होता है। ठीक है, तो ए नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन है, मान लीजिए इसमें एटॉमिक मास नंबर ए है, तो ए नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन है, तो इस, इस ए नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन को इससे मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, तो ये क्या आ जाएगा आपके पास, total mass divide by volume. अब बच्चों डेंसिटी आप निकालते हो तो मास हो जाएगा A into one point six seven into ten raise to minus twenty seven divided by four by three pi R cube. Radius का cube, if you do radius का क्यूब, तो रेडियस का बच्चों वैल्यू क्या होता है, आर बराबर आर नॉट ए के पावर वन बाई थ्री। जब बच्चों आप रेडियस का क्यूब करोगे देखो क्या बन जाएगा, आर नॉट का क्यूब इंटू ए, मैं रख देता हूं बच्चों यहाँ पे आर नॉट का क्यूब इंटू, तो जब आप देखोगे बच्चों ए से ए कैंसिल होगी और ये पूरी चीज जो लिखी हुई है ये कांस्टेंट है, ये पूरी चीज लिखी हुई है बच्चों ये कांस्टेंट है। इस कांस्टेंट की वैल्यू निकालोगे तो ऑलमोस्ट आ जाती है ten raise to seventeen kilogram per metre cube, ten raise to seventeen kilogram per metre cube, which is very very highly dense nucleus. ठीक है, ये न्यूक्लियस क्या बच्चों बहुत ज्यादा हाईली डेंस है। अब बहुत ज्यादा डेंसिटी है बच्चों न्यूक्लियस की, और क्यों बहुत ज्यादा डेंस है, क्योंकि बहुत कम से बहुत कम स्पेस के अंदर न्यूक्लियस का पूरे एटम का मास कॉन्सेंट्रेटेड होता है ऑलमोस्ट, तो डेंसिटी बहुत ज्यादा है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, डेंसिटी बच्चों डिपेंड नहीं कर रही है किसी भी, तो डेंसिटी कोई भी न्यूक्लियस ले लो, आप कॉपर ले लो, डेंसिटी ऑफ हाइड्रोजन न्यूक्लियस ले लो, डेंसिटी ऑफ हीलियम न्यूक्लियस ले लो, डेंसिटी ऑफ जिंक न्यूक्लियस ले लो, कोई भी न्यूक्लियस ले लो, सबकी डेंसिटी बराबर होगी। कोई भी बच्चों न्यूक्लियस ले लो, हर एक न्यूक्लियस की डेंसिटी बराबर होगी। अगर हर एक न्यूक्लियस की डेंसिटी बराबर होगी, क्योंकि एटॉमिक मास नंबर पे डिपेंड नहीं कर रहा, इस चीज को ध्यान रखना। ठीक है, क्वेश्चन देखो बच्चों, क्वेश्चन में बोला गया है two nuclei have their mass numbers in the ratio one is to three. ठीक है, the ratio of their nuclear densities would be, nuclear densities का रेशियो क्या होगा अगर एटॉमिक मासेस का रेशियो वन इज टू थ्री। तो मैंने अभी बताया बच्चों न्यूक्लियर डेंसिटी मास पे, मास नंबर पे डिपेंड नहीं करती। इसका मतलब दोनों nuclei की डेंसिटीज क्या होंगी, बराबर होंगी। अगर दोनों की डेंसिटीज बराबर होंगी बच्चों तो आंसर क्या आ जाएगा, वन इज टू वन। ठीक है, एक और क्वेश्चन बच्चों, the mass density of a nucleus varies with mass number A. तो न्यूक्लियर मास डेंसिटी, ठीक है, न्यूक्लियस की डेंसिटी एटॉमिक मास नंबर पे किस तरह से निर्भर करती है, ए स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होती है, ए के प्रोपोर्शनल होती है, या नहीं डिपेंड करती है, कांस्टेंट होती है, या वन अपॉन ए होता है। तो बच्चों अभी मैंने बताया कि न्यूक्लियर मास डेंसिटी डिपेंड नहीं करती है एटॉमिक मास नंबर पे, कांस्टेंट रहती है, इसलिए बच्चों ए पे डिपेंड नहीं करती।
ठीक है, बहुत आसान आसान सी चीजें हैं बच्चों, ठीक है, आई होप आप लोग समझ रहे होंगे। अगला चीज क्या है बच्चों, एनर्जी मास कन्वर्जन। किस तरह से एनर्जी को मास को एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है, तुम्हें पता है बच्चों, ई बराबर M C square, famous Einstein equation. M क्या है बच्चों, जितना मास आप एनर्जी में कन्वर्ट करना चाहते हो, ठीक है, तो एम यहाँ पे डिनोट कर रहा है मास, और सी आप सभी को पता है बच्चों, speed of light in vacuum. ठीक है बच्चों, स्पीड है किसकी, लाइट की, किसमें, वैक्यूम। ठीक है, तो जितना मास आपको एनर्जी में कन्वर्ट करना है वो रखो और सी स्क्वायर कर दो, यानी स्पीड ऑफ लाइट का स्क्वायर कर दो। जैसे ही आप स्पीड ऑफ लाइट का स्क्वायर करोगे आपके पास एनर्जी आ जाएगी। ठीक है, ओके। जैसे बच्चों आप ये क्वेश्चन देखो, क्या है, energy required to break one bond in DNA is ten raise to minus twenty joule. बच्चों अगर डीएनए के आप एक बॉन्ड को तोड़ना चाहते हो ten raise to minus twenty joule लगेगा। Its value in electron volt कितना होगा, इसकी वैल्यू इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करो। तो बच्चों ये खैर एनर्जी मास रिलेशन से रिलेटेड नहीं है, ठीक है, तो ये कन्वर्जन आपको लेकिन पता होना चाहिए, इसलिए मैं ये क्वेश्चन ले रहा हूं। जैसे वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है बच्चों, तो वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर होता है one point six into ten raise to minus nineteen, ठीक है, तो एक जूल बराबर कितना होता है, one divide by one point six into ten raise to, एक जूल बराबर हो जाएगा one divide by one point six into ten raise to minus nineteen electron volt. बच्चों ten raise to minus twenty joule बराबर कितने इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो जाएगा, तो ten raise to minus twenty यहाँ लिखो इंटू वन पॉइंट सिक्स, और बच्चों ten raise to plus nineteen हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा, इतने इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो जब इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो बच्चों कितना हो जाएगा, इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो ten raise to minus one बचेगा, डिवाइड बाय वन पॉइंट सिक्स, ठीक है, यानी बच्चों ये कितना बन जाएगा, one by ten into one point six, decimal हटा दो बच्चों, कितना बन जाएगा, one by sixteen electron volt. तो ten raise to minus twenty joule is one by sixteen electron volt. अब डेसिमल में कितना होगा बच्चों, तो डेसिमल में निकाल दो, डेसिमल लगाओ, जीरो बढ़ाओ, जीरो बढ़ाओ, जीरो बढ़ाओ, सिक्सटीन सिक्स, तो पॉइंट जीरो सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट होगा बच्चों, थर्ड वाला ऑप्शन सही। तो one electron volt one point six into ten raise to minus nineteen joule के बराबर होगा। तो एक जूल की वैल्यू बच्चों अगर आप इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करोगे तो वो कुछ इतनी आएगी, तो ten raise to minus twenty joule को कन्वर्ट करोगे तो कुछ पॉइंट जीरो सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट आएगा। ठीक है, ओके बच्चों, इसमें थोड़ा सा और आपको एक चीज समझाना है जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आगे जैसे हम लोग बढ़ेंगे तो आपको यूज होगी बहुत ज्यादा। अगर आप एक एएमयू को एनर्जी में कन्वर्ट करो, if you convert one AMU of mass into energy, अगर बच्चों आप एक एएमयू मास को एनर्जी में कन्वर्ट करो तो जो एनर्जी निकलती है बच्चों दैट इज नाइन थर्टी वन पॉइंट मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक है, तो अगर आप एक एएमयू मास को एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं बच्चों, तो जो आपको एनर्जी रिलीज होगी that will be 931.5 mega electron volt. तो इस इतनी एनर्जी बच्चों रिलीज होगी। ठीक है, ओके, इसको याद रखना बच्चों, बहुत बार यूजफुल होगा। जैसे आप ये क्वेश्चन एक बार सॉल्व करके देखो, क्वेश्चन बोला गया the energy equivalent to 0.5 gram of substances. अगर हम 0.5 ग्राम सब्सटेंस को एनर्जी में कन्वर्ट करें तो कितनी एनर्जी रिलीज होगी। ठीक है, तो यूज कर लेते बच्चों, ई बराबर एम सी स्क्वायर, एम कितना है 0.5 ग्राम है तो किलोग्राम में कन्वर्ट कर लो बेटा। ठीक है, 0.5 किलोग्राम इंटू सी स्क्वायर, यानी बच्चों three into ten raise to eight का स्क्वायर। ठीक है, तो जो दिख रहा है नाइन, नाइन बाई टू यानी four point five into ten raise to, देखो बच्चों सिक्सटीन माइनस थ्री थर्टीन, तो four point five into ten raise to thirteen joule answer आ जाएगा। सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 2020 में पूछा गया। तो बच्चों सीधा सीधा आपका एनर्जी मास इक्विवेलेंस पे भी क्वेश्चन आ सकता है, तो आपको पता होना चाहिए। ई बराबर एम सी स्क्वायर से आप रिजल्ट निकाल सकते हो। ठीक है, ओके, आगे बढ़ते बच्चों, नेक्स्ट है मास डिफेक्ट। मास डिफेक्ट क्या होता है? मास डिफेक्ट मान लो बच्चों कोई कोई रिएक्शन हुई जहां पे ए और बी, ए और बी बच्चों मिलकर आपको प्रोडक्ट सी दे रहे हैं। ठीक है, तो आपने रिएक्टेंट्स का मास निकाला, मास ऑफ रिएक्टेंट और मास ऑफ प्रोडक्ट। तो आपने देखा बच्चों कि मास ऑफ रिएक्टेंट अगर बड़ा है मास ऑफ प्रोडक्ट से, मास ऑफ रिएक्टेंट बड़ा है मास ऑफ प्रोडक्ट से, तो जो मास डिफेक्ट आएगा वो क्या आएगा, mass of reactant minus mass of, ये कहलाता है बच्चों मास डिफेक्ट। अब न्यूक्लियस के केस में कैसे मास डिफेक्ट डिफाइन होता है, थोड़ा सा आप बच्चों सारे समझने के प्रयास करना। मास डिफेक्ट न्यूक्लियस के केस में कैसे डिफाइन है, थोड़ा सा आप समझने का प्रयास करो, सुनने का प्रयास करो। जैसे मान लो बच्चों एग्जाम्पल के लिए मुझे बनाना है हीलियम न्यूक्लियस। हीलियम न्यूक्लियस क्या होता है बच्चों, टू एच ई, मतलब इसमें बच्चों दो न्यूट्रॉन रहने वाले हैं, दो प्रोटॉन रहने वाले हैं। ठीक है, आपने इंफिनिटी पे देखा कि भाई हीलियम न्यूक्लियस बनाना है, आपने हीलियम दो न्यूट्रॉन उठाए, दो प्रोटॉन उठाए और कंबाइन करके हीलियम न्यूक्लियस। तो आपने क्या एक्सपेक्ट करा था यार, इसका जो मास एक्सपेक्टेड था वो था कि यार फोर ए एम यू मास होगा। यही तो एक्सपेक्ट किया था हम लोगों ने कि भाई एक न्यूट्रॉन का मास एक एम यू, दो न्यूट्रॉन दो एम यू, तीन, एक प्रोटॉन एक एम यू, एक और प्रोटॉन, तो दो प्रोटॉन दो एम यू, दो न्यूट्रॉन दो एम यू, चार एम यू हम लोगों ने एक्सपेक्ट किया था। लेकिन जो बच्चों मास एक्चुअल में देखा गया, मास ऑब्जर्व, जब हीलियम का हम लोग न्यूक्लियस बना के उसको एक्चुअल में देखा उसका मास, तो एक्चुअल में बच्चों उसका मास आ गया था थ्री पॉइंट नाइन एट एम।
मतलब कि जो मास एक्सपेक्टेड था वो मास ऑब्जर्व्ड से, मास जो एक्सपेक्टेड था बच्चों वो ज्यादा था मास ऑब्जर्व्ड से, ठीक है। तो मास डिफेक्ट क्या हो गया बच्चों, जितना आपने एक्सपेक्ट किया था माइनस जितना आपको ऑब्जर्व हुआ, जितना आपको मिला, इन दोनों के डिफरेंस को बच्चों हम लोग बोलते हैं मास डिफेक्ट। तो मास डिफेक्ट क्या है, mass expected minus mass observed, है ना। अब इसको लिखना चाहूँ बच्चों तो कैसे लिखूँगा, देखो मास एक्सपेक्टेड क्या है, न्यूट्रॉन का मास प्रोटॉन का मास, तो मास एक्सपेक्टेड क्या है, Z times mass of proton plus A minus Z times mass of, ये तो हो गया बच्चों प्रोटॉन का मास, जितने प्रोटॉन है उनके प्रोटॉन के मास से मल्टीप्लाई कर दो, जितने न्यूट्रॉन है उनको न्यूट्रॉन के मास से मल्टीप्लाई कर दो, इस पूरी चीज को, ठीक है, ये एक्सपेक्टेड मास हो गया, इसमें से मास ऑफ न्यूक्लियस को मल्टीप्लाई कर दो, सॉरी मास ऑफ न्यूक्लियस को सब्ट्रैक्ट कर दो, मास ऑफ न्यूक्लियस सब्ट्रैक्ट कर दो, ये कहलाएगा बच्चों मास डिफेक्ट, है ना। मतलब जितना एक्सपेक्टेड है, क्या क्या एक्सपेक्टेड है, प्रोटॉन का मास को जेड से मल्टीप्लाई, न्यूट्रॉन्स के मास को मास ऑफ न्यूक्लियॉन से मास ऑफ न्यूट्रॉन से multiply minus mass of nucleus, है ना। इसमें कंफ्यूजन मत हो जाना बच्चों आपको, ये न्यूट्रॉन नहीं है न्यूक्लियस है, ये न्यूट्रॉन नहीं है बच्चों, ये क्या है, न्यूक्लियस है, ठीक है। तो ये कहलाएगा आपके पास मास डिफेक्ट, ठीक है। अब ये देखो question, Mn and Mp represent mass of neutron and proton respectively. An element having mass M and N neutron Z proton, the correct relation will be. बच्चों किसका मास ज्यादा होगा, न्यूक्लियस का मास ज्यादा होगा या जिनसे मिलकर वो बन रहा है उसका मास ज्यादा होगा? तो पहले बोला गया बच्चों कि न्यूक्लियस का मास कम होगा n times mass of neutron plus z time mass of proton से, बिल्कुल बात सही है बच्चों, ये गलत हो गया। न्यूक्लियस का mass n times mass of neutron और z time mass of proton से बड़ा नहीं होगा, छोटा होगा, ये गलत है। बराबर होंगे ये भी गलत है, बराबर होंगे बच्चों ये भी गलत है। न्यूक्लियस जो मिल बना है अपने कॉन्स्टिट्यूएंट से उसका मास कम होगा कॉन्स्टिट्यूएंट के कंपेरेटिवली। सर ये मास कम होता है, ये मास जाता कहाँ है? एक्चुअली बच्चों यही मास कन्वर्ट हो जाता है एनर्जी में, जिसको हम आगे बाइंडिंग एनर्जी के नाम से पढ़ेंगे, ठीक है? यही मास कन्वर्ट हो जाता है एनर्जी में, जिसको हम लोग बाइंडिंग एनर्जी के नाम से पढ़ेंगे। तो बाइंडिंग एनर्जी क्या होती है बच्चों, मैं थोड़ा सा इसको समझा देता हूं पहले, फिर डेफिनेशन देख लेंगे इसकी। बाइंडिंग एनर्जी क्या होता है बच्चों, मान लो आपने ये न्यूक्लियस फॉर्म करा, इन्फिनिटी से न्यूक्लियॉन्स लाए, है ना, न्यूट्रॉन्स लाए, इन्फिनिटी पे जो न्यूट्रॉन्स प्रेजेंट थे, प्रोटॉन्स प्रेजेंट थे, वो आप लाए, ठीक है, और आपने बच्चों एक न्यूक्लियस फॉर्म करा, ठीक है। अब ये जो न्यूक्लियस फॉर्म करा, इसका जो एक्सपेक्टेड मास था और इसका जो ऑब्जर्व्ड मास था उनमें डिफरेंस था, एक्सपेक्टेड मास ज्यादा था ऑब्जर्व्ड मास से, तो लेकिन देखा गया तो एक्चुअल मास कम था, तो ये जो डिफरेंस था, ये मास डिफेक्ट, ये बच्चों कन्वर्ट हो गया एनर्जी, और इसी को हम लोग बोलते हैं बाइंडिंग एनर्जी। ठीक है, तो ये कन्वर्ट हो गया किसमें, एनर्जी में, यही कहलाता है बाइंडिंग एनर्जी। तो जब न्यूक्लियॉन्स आके इकट्ठा हुए और न्यूक्लियस बना तो एनर्जी रिलीज हुई, उसको हम लोग नाम देते हैं बाइंडिंग एनर्जी। लेकिन डिफाइन कैसे करते हैं बच्चों, डिफाइन ये कैसे ऐसे करते हैं कि कोई न्यूक्लियस है, उसको एनर्जी दो, इतनी एनर्जी दो कि वो अपने कॉन्स्टिट्यूएंट्स में टूट जाए, वो कहलाता है बाइंडिंग एनर्जी, और वो exactly mass defect into C square के बराबर होगा। मैं रिपीट करता हूं, न्यूक्लियस को कितनी एनर्जी दे कि वो अपने कॉन्स्टिट्यूएंट्स में टूट जाए, वो एनर्जी बाइंडिंग एनर्जी कहलाएगी, और वो बाइंडिंग एनर्जी बच्चों delta M into C square के बराबर होगी। ठीक है हाँ, अब मैं डेफिनेशन पढ़ देता हूं आपको। It is the energy released when certain number of neutron and proton combine to form a nucleus. ठीक है, ये वो एनर्जी जो रिलीज होती है जब न्यूट्रॉन प्रोटॉन कंबाइन होकर न्यूक्लियस बनाते हैं। It is the energy required. अब ये डेफिनेशन है बच्चों, ये डेफिनेशन है, यहां से लेकर यहां तक डेफिनेशन है। Energy required to disintegrate nucleus into proton and neutron. बच्चों क्योंकि न्यूक्लियर फोर्स लग रहा है, आपको उसको तोड़ने के लिए एनर्जी की जरूरत पड़ेगी, तो जितनी एनर्जी देनी पड़ेगी ताकि न्यूक्लियस अपने कॉन्स्टिट्यूएंट्स में टूट जाए, उस एनर्जी को बाइंडिंग एनर्जी नाम देते हैं। ठीक है, तो बच्चों जैसे मास डिफेक्ट ये है आपका, है ना, ये मास डिफेक्ट है। अब मुझसे बाइंडिंग एनर्जी पूछ ली जाए तो मैं बोल दूंगा मास डिफेक्ट जो आपने निकाला है उसमें सी स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दो, यही आपका बाइंडिंग एनर्जी हो जाएगा। ठीक है, अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन देखो आया था बच्चों, मेक श्योर करना सारे पार्टिसिपेट करना, 2007 में पूछा गया था। A nucleus has mass represented by AZ. If MP and MN denote mass of proton and mass of neutron respectively, BE denotes the binding energy, then. तो बच्चों BE बाइंडिंग एनर्जी है, तो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो Z times mass of proton plus A minus Z mass of neutron minus mass of nucleus into C square. बच्चों तो ये लिखा हुआ है आपका डेल्टा M और ये इंटू सी स्क्वायर से मल्टीप्लाइंग है, तो ये बाइंडिंग एनर्जी डिनोट करता है। Mass of proton Z times mass of proton, A times mass of neutron. बच्चों ये गलत हो गया क्योंकि ए नहीं है नंबर ऑफ न्यूट्रॉन, ए तो टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन है ना, तो ये गलत हो गया। बाइंडिंग एनर्जी बच्चों M A Z minus Z M P. बच्चों बाइंडिंग एनर्जी न्यूक्लियस का मास कम होगा तो न्यूक्लियस के मास को घटाओगे, और इसमें सी स्क्वायर से भी मल्टीप्लाई नहीं है बच्चों, ये भी गलत हो गया। अब इसमें देखो क्या कर दिया, इसमें सब चीजें सही है, बस न्यूक्लियस के मास को ज्यादा कर दिया है। न्यूक्लियस का मास तो कम होगा ना बेटा, तो Z mass of proton plus A minus Z that is mass of neutron into number of neutron into mass of neutron minus mass minus mass of nucleus into C square कर देंगे बच्चों, बाइंडिंग एनर्जी आ जाएगा। पहला ऑप्शन एकदम करेक्ट।
आगे बढ़ते हैं बच्चों, ये मैंने आपको पढ़ाया है, होपफुली सारे बच्चों को याद होगा। Energy equivalent to one atomic mass unit is, energy equivalent to one AMU is, बच्चों एक एटॉमिक मास यूनिट को पूरी तरह से एनर्जी में कन्वर्ट करेंगे तो बताओ इनमें से कितनी एनर्जी रिलीज होगी। The answer is 931.5 mega electron volt. ये देखो बच्चों मैंने आपको समझाया है, यहाँ पे कहीं पे लिखवाया है ये वैल्यू, क्योंकि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। एक एएमयू को पूरी तरह से एनर्जी में कन्वर्ट करोगे तो 931.5 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी रिलीज होगी। प्रूव कर सकते हैं बिल्कुल इसको बच्चों एमसी स्क्वायर से, कोई बहुत बड़ी बात नहीं, इजीली प्रूव किया जा सकता है। अब आगे करते हैं बच्चों बात बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन की। हम लोगों ने बाइंडिंग एनर्जी समझ लिया क्या होता है कि किसी न्यूक्लियस को तोड़ने के लिए जितनी एनर्जी की जरूरत है वो बाइंडिंग एनर्जी कहलाएगी। अब बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन क्या होता है, जितनी भी टोटल बाइंडिंग एनर्जी है बच्चों, अगर उसको आप टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन यानी एटॉमिक मास नंबर से डिवाइड कर दो तो कहलाती है, तो ये कहलाती है बच्चों बाइंडिंग एनर्जी, तो ये कहलाती है बच्चों बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन। क्या कहलाएगा बेटा, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन। ठीक है, अब क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है कि बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन बच्चों जितना ज्यादा होगा, किसी भी एटम या किसी भी न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा होगी। बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन बच्चा जितना ज्यादा होगा, एटम की सॉरी न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा होगी। जितना बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ज्यादा, उतनी ज्यादा स्टेबिलिटी। तो हम लोगों ने बच्चों एक कर्व खींचा, कर्व किसके इसके बीच में, कर्व बच्चों प्लॉट किया binding energy per nucleon versus atomic mass number. ठीक है, तो हमारे पास बच्चों कुछ कर्व कुछ इस तरह से आया, पहले इंक्रीज हुआ फिर पीक करके बच्चों ऐसा डिक्रीज हो गया। ठीक है, तो सबसे ज्यादा जो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन मिली बच्चों, सबसे ज्यादा जो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन मिली वो 56 आयरन की मिली, यानी ए बराबर 56 आयरन की बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन सबसे ज्यादा थी, है ना। 56 Fe की बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन सबसे ज्यादा थी और छोटे nuclei की बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन कम थी, हैवियर न्यूक्लियॉन nuclei की बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ज्यादा, मतलब वो फिर से कम हो गई ये बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन। तो पहले बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन इंक्रीज हुई मैक्सिमम और फिर डिक्रीज हो गई। ठीक है, तो बच्चों जो भी एटॉमिक, जो भी nuclei बीच में आते हैं, ठीक है, 70 से लेकर 130 के बीच में जो nuclei आएंगे, एटॉमिक मास नंबर 70 से 130 के बीच में, वो स्टेबल है। उससे ऊपर वाले अनस्टेबल है और लाइट nuclei भी अनस्टेबल है। तो ये बच्चों जो हैवी nuclei हैं ये भी अनस्टेबल है, ये वाला बेल्ट और ये वाला जो बेल्ट है बच्चों लाइट nuclei ये भी अनस्टेबल है।
लाइट nuclei ये वाला बेल्ट भी अनस्टेबल है। तो ये जो लाइट nuclei अनस्टेबल है, ये न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन करके बच्चों, फिजन नहीं, फ्यूजन रिएक्शन करके यहां आने की कोशिश करते हैं। दो छोटे छोटे nuclei कंबाइन करके एटॉमिक मास नंबर बढ़ जाएगा, इधर आने की कोशिश करेंगे। और जो हैवी nuclei हैं, जो हैवी nuclei हैं वो न्यूक्लियर फिजन रिएक्शन करके दो छोटे छोटे nuclei में टूट जाएंगे और वो फिर से बच्चों इसी बेल्ट में आने की कोशिश करेंगे, इस बेल्ट, क्योंकि स्टेबल रीजन है, ये स्टेबल। तो ये रीजन होता है बच्चों फिजन और फ्यूजन। छोटे nuclei जुड़ करके इस बेल्ट में आने की कोशिश करेंगे। हैवी nuclei, न्यूक्लियर फिजन क्या होता है बच्चों, हैवी न्यूक्लियस जो छोटे न्यूक्लियर में टूट जाके स्टेबल होने की कोशिश करते हैं। तो binding energy per nucleon is the reason जिसकी वजह से फ्यूजन रिएक्शन और फिजन रिएक्शन होते हैं। ठीक है, जो मैंने आपको समझाया बच्चों, इसको पॉइंटर के फॉर्म में, फॉर्म में थोड़ा सा आपको मैं समझा देता हूं। Binding energy values are high, few mega electron volt, so there must be a strong nuclear force that binds the nucleon. तो न्यूक्लियर फोर्स के बारे में हम लोग अभी डिस्कशन करेंगे बच्चों। Binding energy is lower for both light nuclei and heavy nucleus. तो जो बच्चे 30 से 170 के बीच में होते हैं, मतलब 30 से बड़े एटॉमिक मास नंबर और 170 से छोटे वाले, ये स्टेबल होते हैं, क्योंकि बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन कम होती है छोटे न्यूक्लियस के लिए, मतलब वो कम स्टेबल है, और बहुत हैवी न्यूक्लियस भी अनस्टेबल है क्योंकि उनके लिए भी कम होती है। ये जो बेल्ट है इसमें बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ज्यादा होती है, इसलिए ज्यादा स्टेबल होते हैं। Fe 56 is the most stable nuclei with value 8.75 mega electron volt per nucleon. बच्चों आयरन न्यूक्लियस सबसे ज्यादा स्टेबल है क्योंकि उसकी, उसकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन बहुत ज्यादा है, 8.75। ठीक है, उसके बाद binding energy per nucleon is almost constant in the range of, जैसा मैंने आपको बताया बच्चों कि इस सेफ बेल्ट में, स्टेबल बेल्ट में binding energy per nucleon almost same है और इस वजह से बच्चों ये स्टेबल होते हैं। न्यूक्लियर फोर्स में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आ जाओ बच्चों, ये मैंने अभी आपको समझाया है। Binding energy per nucleon is maximum in the case of, इनमें से किस न्यूक्लियस के लिए binding energy per nucleon highest है? बोलो बच्चों, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन इनमें से किस न्यूक्लियस के लिए हाईएस्ट है? बच्चों आयरन, मैंने बताया था iron is the most stable nucleus. क्यों मोस्ट स्टेबल है? क्योंकि इसकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन बहुत ज्यादा है, इसलिए मोस्ट स्टेबल है। ओके, आगे बढ़ते हैं बच्चों।
Which of the following are suitable for fusion process? Light, heavy, element lying in the middle range, middle elements. कौन सा nuclei स्टेबल है फॉर फ्यूजन प्रोसेस? इनमें से कौन से nuclei बच्चों जो फ्यूजन प्रोसेस के लिए एलिजिबल है? लाइट nuclei. हैवी तो बच्चों फिजन दिखाता है ना, हैवी फिजन होगा, और जो बीच वाले बेल्ट के हैं ना वो फिजन करेंगे ना फ्यूजन करेंगे, वो ऑलरेडी स्टेबल। तो लाइट वाले फ्यूजन रिएक्शन करते हैं, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखो बच्चों, ये भी binding energy per nucleon versus atomic mass number का ग्राफ है। How does binding energy per nucleon vary with the increase in the number of nucleons? अगर हम नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स बढ़ाएँ तो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन कैसे चेंज होती है? डिक्रीजेस कंटिन्यूअसली, बच्चों गलत हो गया। फर्स्ट डिक्रीजेस गलत हो गया। First increases and then decreases increases mass number, बच्चों सही हो गया। क्योंकि अगर आप ध्यान रखो तो कुछ ऐसा आता है ना बच्चों, कर्व कुछ ऐसा आता है, तो पहले इंक्रीज करता है फिर डिक्रीज करता है, तो ये सही हो गया। इंक्रीज कंटिन्यूअसली गलत हो गया, है ना। तो binding energy per nucleon versus atomic mass number का कर्व बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सारे बच्चों को दिमाग में रखना होगा। तीसरा वाला पार्ट सही हो गया। अब बच्चों मैं थोड़ा सा आपको न्यूक्लियर फोर्स के बारे में समझाऊँगा और उसके बाद उसकी प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे। क्या होता है सर न्यूक्लियर फोर्स? बच्चों nuclear force is the strongest force present in the nature, ठीक है। अब आप सोचो इतने कम स्पेस के अंदर, इतने कम स्पेस के अंदर बच्चों प्रोटॉन्स जो कि सेम नेचर ऑफ चार्ज होता है, इतने कम स्पेस में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वैल्यू बहुत ज्यादा होती है, इनके बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन बहुत ज्यादा है, फिर भी न्यूक्लियस स्टेबल है, है ना। वो किस वजह से? क्योंकि न्यूक्लियर फोर्स एक्ट करता है। क्या एक्ट करता है बच्चों? Nuclear force. कुछ प्रॉपर्टीज बच्चों आपको न्यूक्लियर फोर्स की समझनी चाहिए। ये शॉर्ट रेंज फोर्स होते हैं बच्चों, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, ग्रेविटेशनल फोर्स, ये सारे लॉन्ग रेंज है। देखो अर्थ और सन के बीच की दूरी बहुत ज्यादा है, ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है, लेकिन यहाँ पे बच्चों न्यूक्लियर फोर्स जो है वो विद इन न्यूक्लियस लगता है, यानी ten raise to minus fifteen की ऑर्डर की दूरी होगी तभी लगेगा। यानी बच्चों ये बहुत ही शॉर्ट रेंज फोर्स है। दूसरा बच्चों इसका नेचर जो है अट्रैक्शन और रिपल्शन दोनों हो सकता है, ठीक है। अगर आप point eight F M, point eight into ten raise to minus fifteen metre, इससे कम दूरी लाओगे दो न्यूक्लियॉन्स के बीच में तो रिपल्सिव लगेगा, इस दूरी से दूर ले जाओगे तो अट्रैक्टिव लगेगा। तो अट्रैक्शन रिपल्शन दोनों होता है बच्चों। ये चार्ज पे डिपेंड नहीं करता, चार्ज इंडिपेंडेंट है, है ना, चार्ज पे डिपेंड नहीं करता। देखो न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन के बीच में जितना, अ, न्यूक्लियर फोर्स लगेगा उतना ही न्यूक्लियर फोर्स लगेगा न्यूट्रॉन प्रोटॉन के बीच में, और उतना ही न्यूक्लियर फोर्स लगेगा प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच में। तो चार्ज पे डिपेंड नहीं करता बच्चों न्यूक्लियर फोर्स, ठीक है। और बच्चों ये नॉन सेंट्रल फोर्स का एग्जांपल है। जैसे ग्रेविटेशनल फोर्स एक सेंट्रल फोर्स है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स एक सेंट्रल फोर्स है, nuclear force non central force है। अब जो बच्चों मैंने आपको समझाया है वही हम लोग डिस्कशन कर लेते हैं। It is the strongest force in the nature. Nuclear force is much stronger than the Coulomb force acting between the charges और the gravitational between the masses. बहुत strongest force in the nature. बच्चों शॉर्ट रेंज होगा ये force. The nuclear force between two nucleus falls rapidly to zero as their distance is more than a few femtometer. तो बच्चों बहुत रैपिडली जीरो होता है। अगर मैं इसका कर्व आपको बताऊं तो कर्व कुछ ऐसा है, कर्व कुछ ऐसा आता है बच्चों इसका, है ना, रैपिडली जीरो होता है बच्चों। ये nuclear force versus inter atomic internuclear distance, ये 0.8 मीटर 0.8 एफएम जो है बच्चों ये इक्विलिब्रियम डिस्टेंस है। इससे कम करोगे तो फोर्स रिपल्सिव हो जाएगा, इससे ज्यादा करोगे तो फोर्स अट्रैक्टिव हो जाएगा, ठीक है। A rough plot of potential energy between two nucleons as a function of distance is shown in the figure. ये बच्चों, अच्छा मैंने यहाँ पे फोर्स लिख दिया है, ये potential energy versus R curve है, ठीक है, potential energy versus R curve है, उस, इसी, इसी कर्व की बात कर रहे हैं बच्चों, है ना। A rough plot of potential energy between two nucleons is a function of distance shown in the figure. The potential energy is minimum at a distance of R naught about 0.8 fm. इसी की बात कर रहा था बच्चों। The force is attractive for distance larger than 0.8 fm and repulsive if the separation is less than 0.8 fm. तो 0.8 fm से ज्यादा करोगे एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, और 0.8 fm से कम करोगे तो रिपल्शन होगा। 0.8 fm में लीस्ट एनर्जी है, इक्विलिब्रियम है। उसके बाद बच्चों मैंने कुछ और प्रॉपर्टीज बताई थी, जैसे कि ये नॉन सेंट्रल है, चार्ज पे डिपेंड नहीं करता, इंडिपेंडेंट ऑफ चार्ज पे डिपेंड नहीं करता। ये कुछ बच्चों प्रॉपर्टीज हैं न्यूक्लियर फोर्स की, आई होप आप समझ गए होंगे। याद रखना बच्चों इन प्रॉपर्टीज को, न्यूक्लियर फोर्स की प्रॉपर्टीज को दिमाग में रखना, याद रखना। नेक्स्ट चीज जो बच्चों आपको मैं समझाना चाह रहा हूं वो है Q value, Q value of a reaction.
क्या होती है sir Q value? Q value मान लो बच्चों ए और बी रिएक्ट करके सी बना रहे हैं, ए और बी रिएक्ट करके बच्चों सी बना रहे हैं, तो क्यू वैल्यू जो आप इस रिएक्शन की निकालोगे वो निकालोगे binding energy of product minus binding energy of. अगर क्यू वैल्यू बच्चों पॉजिटिव आ रही है, अगर क्यू वैल्यू पॉजिटिव है तो रिएक्शन इज एक्सोथर्मिक, मतलब बच्चों आपको एनर्जी मिलेगी। अगर क्यू वैल्यू नेगेटिव है तो एंडोथर्मिक, मतलब बच्चों आपको एनर्जी देनी पड़ेगी। ठीक है, तो अगर क्यू वैल्यू पॉजिटिव आ रही है तो एक्सोथर्मिक, एनर्जी बाहर आएगी। अगर क्यू वैल्यू निगेटिव आ रही है तो एंडोथर्मिक, मतलब एनर्जी देनी पड़ेगी। जैसे बच्चों मैं एक एग्जांपल लेता हूं, उससे आपको और बेहतर तरीके से चीजें समझ में आएगी। जैसे ये एग्जांपल देखो, the binding energy per nucleon of lithium and helium are given. In the nuclear reaction the value of Q is how much? तो बच्चों बाइंडिंग एनर्जी आप पहले रिएक्टेंट की निकाल दो, तो बाइंडिंग एनर्जी रिएक्टेंट निकालने के लिए तो बाइंडिंग एनर्जी पहले लिथियम की निकालनी होगी। बच्चों binding energy per nucleon for lithium कितना है? 5.60, ठीक है, 5.60 इंटू कितने नंबर ऑफ, अ, न्यूक्लियॉन है बच्चों? 7 नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन है, तो 7 से मल्टीप्लाई कर दो, है ना, सात number of, 7 number of nucleons है, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों तो 0 7, अ, 2 39, यही आ जाएगा बच्चों 0, ठीक है, और 2 पॉइंट्स में डेसिमल है, इतने मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। और बाइंडिंग एनर्जी हीलियम की निकालें बच्चों, अगर बाइंडिंग एनर्जी हीलियम की, तो बाइंडिंग एनर्जी ऑफ हीलियम कितना होगा बच्चों? 4 प्लस 4 8 है, 8 नंबर ऑफ, uh, न्यूक्लियॉन्स है। या मान लो आप जैसे एक हीलियम न्यूक्लियस की निकाल दो, तो एक हीलियम न्यूक्लियस में कितने हैं बच्चों न्यूक्लियॉन? 4 है, तो 4 इंटू सेवन पॉइंट जीरो सिक्स कर देंगे, 4 इंटू सेवन पॉइंट, क्योंकि लिथियम का बच्चों ये है और हीलियम का बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ये है, 7.06 इंटू 4 कर देंगे। तो जब बच्चों 4 से मल्टीप्लाई करोगे तो 28 हो जाएगा और ये भी 28 हो जाएगा मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। पर बच्चों देखो तो आप, एक हीलियम न्यूक्लियस नहीं है, हीलियम न्यूक्लियस तो 2 है, तो इसमें बच्चों आपको 2 से मल्टीप्लाई करना, तो ये हो जाएगा 56.56 मेगा इलेक्ट्रॉन।
सही है। तो ये बाइंडिंग एनर्जी ऑफ हीलियम हो गया, ये बाइंडिंग एनर्जी ऑफ लिथियम हो गया। अब वन एच वन तो बच्चों एक प्रोटॉन है तुम्हारा, ठीक है, वन एच वन एक प्रोटॉन है, वो तो एक पार्टिकल है, उसकी कोई बाइंडिंग एनर्जी, बाइंडिंग एनर्जी तो जब दो से ज्यादा पार्टिकल आके मिले, ये तो एक ही पार्टिकल है, ठीक है। तो अब क्यू वैल्यू कैसे निकालोगे? Q value binding energy of product 56.56 minus binding energy of reactant 39 point, तो 56 माइनस टू जीरो करोगे बच्चों तो कितना आ जाएगा तुम्हारे पास 6, um, और 36, राइट। और 56 माइनस 39 करेंगे तो बच्चों 16 9 7 5 4 3 1, ठीक है, 17.36 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट बच्चों फोर्थ ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। इतनी mega electron volt Q value आएगी, मतलब बच्चों इतनी एनर्जी रिलीज आएगी। अब चूँकि क्यू वैल्यू पॉजिटिव है यानी एनर्जी बच्चों क्या है, रिलीज, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ बच्चों ये कैलकुलेशन तुमको क्यू वैल्यू का समझ में आया होगा। 2014 में बच्चों ये क्वेश्चन पूछा गया था, आप इसको थोड़ा सा दिमाग में रख लेना। न्यूक्लियर फिजन और फ्यूजन बच्चों में थोड़ा सा जाते जाते आपको आइडिया देता हूँ, है ना। मैंने हालाँकि उसका रीजन आपको पहले ही बता दिया, क्योंकि बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन लाइटर न्यूक्लिया, nuclei का भी कम होता है और हैवी nuclei का भी कम होता है, तो सारे चाहते बच्चों उस स्टेबल रेंज में आ जाएँ, है ना, ये रीजन होता है। तो फ्यूजन बच्चों एक ऐसा प्रोसेस जिसमें लाइट nuclei, दो या दो से ज्यादा लाइट nuclei बच्चों ये कंबाइन कर लेते हैं, लाइट nuclei ये सारे कंबाइन करके बच्चों एक हैवी न्यूक्लियस बनाते हैं, और उस हैवी न्यू ये प्रोसेस कहलाता है न्यूक्लियर फ्यूजन। न्यूक्लियर फिजन क्या होता है बच्चों? न्यूक्लियर फिजन के अंदर एक हैवी न्यूक्लियस, एक हैवी न्यूक्लियस, एक हैवी न्यूक्लियस बच्चों ये टूट जाता है छोटे छोटे लाइटर nuclei में, है ना। इस प्रोसेस को हम लोग बच्चों नाम देते हैं न्यूक्लियर फिजन। अब कंट्रोल्ड न्यूक्लियर फिजन होती है बच्चों, अनकंट्रोल्ड न्यूक्लियर फिजन होती है। कंट्रोल्ड न्यूक्लियर फिजन हमारे रिएक्टर्स में होती है जिनसे हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, और अनकंट्रोल्ड को कंट्रोल कंटिन्यूअसली करते हैं वेरियस पैरामीटर्स को चेंज करके। तो ये ओवरव्यू बच्चों न्यूक्लियर फिजन और फ्यूजन रिएक्शन, ठीक है। तो बच्चों before, uh, we end the session मैं आपको ये थोड़ा सा चैप्टर बच्चों छोटा है, ठीक है, जितने सिलेबस के हिस्से थे मैंने सारे सिलेबस के पार्ट आपके सामने कवर कर दिए, डिस्कशन कर दिए। आई होप आपको समझ में आया होगा। एक क्विक समरी देता हूँ बच्चों। तो हम लोगों ने शुरुआत करी न्यूक्लियस को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं बच्चों, जेड एक्स ए से। फिर टाइप ऑफ nuclei डिस्कशन कर लिया, आइसोटोप, आइसोबार, आइसोटोन, आइसोटोप बच्चों वो जिनके एटॉमिक मास नंबर सेम हो, आइसोबार वो जिनके एटॉमिक मास नंबर सेम हो, आइसोटोन्स वो जिसके नंबर ऑफ न्यूट्रॉन सेम हो, ठीक है, है ना। उसके बाद बच्चों हम लोगों ने ये सीखा कि न्यूक्लियस का साइज कैसे लिखते हैं बच्चों। तो radius of a nucleus is R naught A raise to one by three, ये साइज होगा। फिर बच्चों न्यूक्लियस की डेंसिटी भी सीख ली। डेंसिटी कैसे लिखते हैं बच्चों? Density of a nucleus is constant. कोई भी न्यूक्लियस ले लो बच्चों, उसकी वैल्यू होगी ten raise to seventeen kilogram per metre cube, कभी चेंज नहीं होती। फिर बच्चों एनर्जी मास इक्विवेलेंस सीखा, ई बराबर एम सी स्क्वायर। और हमने ये भी देखा बच्चों कि एक एम यू को अगर आप कन्वर्ट करोगे एनर्जी में तो nine thirty one point five mega electron volt energy release होगी। फिर बच्चों मास डिफेक्ट सीखा। मास डिफेक्ट क्या होता है? Mass of product, mass of reactant minus mass of product, mass defect होगा। फिर बच्चों यहाँ से हम लोगों ने बाइंडिंग एनर्जी का डिस्कशन किया। बाइंडिंग एनर्जी है बच्चों वो एनर्जी जो न्यूक्लियस को उसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स में तोड़ने के लिए जरूरत होगी, वो बाइंडिंग एनर्जी कहलाएगी। उसके बाद बच्चों बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन सीखा। बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन क्या होता है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्टेबिलिटी। जितना बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ज्यादा होगा, स्टेबिलिटी उतना ज्यादा होगा। फिर बच्चों हम लोगों ने ग्राफ देखा binding energy per nucleon versus atomic mass number का, और देखा कि हाईएस्ट जो है स्टेबिलिटी वो आयरन की है, है ना। Lighter nuclei nuclear fusion reaction करके, न्यूक्लियर फ्यूजन करके बच्चों स्टेबिलिटी गेन करते हैं। हैवी nuclei न्यूक्लियर फिजन करके बच्चों स्टेबिलिटी गेन करते हैं। तो ये बच्चों पूरा डिस्कशन था, उम्मीद करता हूं तुम लोग को समझ में आया होगा। होमवर्क में बच्चों आपको डीपीपी शेयर हो जाएगी, मेक श्योर करो कि सारे बच्चे एक बार प्रैक्टिस कर लेना। तो जो चीजें हम लोगों ने प्रैक्टिस की है, जो चीजें सीखी हैं, उसका एक बार आप एप्लीकेशन कर लोगे, थोड़ा सा कॉन्फिडेंट फील करोगे। छोटा चैप्टर था बच्चों, उम्मीद करता हूं तुम लोग को समझ में आया होगा। बहुत आसान चैप्टर है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत छोटी छोटी चीजें हैं, क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं, तो मेक श्योर करना बच्चों ढेर सारी प्रैक्टिस कर लेना। मिलते हैं हम लोग अगले सेशन में, तब तक के लिए बच्चों टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, थैंक यू सो मच।